Hello, welcome to Ken Studies. आज अ, हिंदी दिवस मनाया जाता है। हिंदी दिवस अ, जब आज ही के दिन फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर 1949 को संविधान सभा ने हिंदी को एक आधिकारिक भाषा के रूप में स्वीकार किया था, तो हम उस य- अ, दिवस के याद में हर साल हिंदी दिवस मनाते हैं। प्रश्न ये उठता है कि अ, हिंदी को सिर्फ हम दिवस के लिए मनाएँ या फिर हम हिंदी को अपनाएँ। देखो, दो चीज़ें होती है कि हम किसी भी भाषा को जानें, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन अ, हम किसी भाषा को डिमनाइज करें ये नहीं होना चाहिए। आप चाहे हिंदी जानते हो, हिंदी नहीं जानते हो, इंग्लिश जानते हो, इंग्लिश नहीं जानते हो, अ, ये महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण ये है कि आप कोई भी, आपका जो भी वर्क है, कोई भी चीज है, वो आपका होना चाहिए। तो मैं समझता हूं कि भाषा जो है ये एक माध्यम है, ये एक कम्युनिकेशन का माध्यम है। जो हम कुछ कह रहे हैं वो सामने वाले को समझ में आना चाहिए। तो हिंदी ये सही है। हिंदी देखा जाए तो भारतीय भाषाओं में सबसे अधिक लोगों के द्वारा जो है हिंदी बोली जाती है। आज के डेट में फॉर एग्जांपल आप असिस्टेंट कमांडेंट का तैयारी करते हो तो हिंदी माध्यम वाले का बहुत समस्या होता है कि यस, इंग्लिश के कारण हमारा सिलेक्शन नहीं हो रहा है। अब इंग्लिश के कारण यदि सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो बेसिक इंग्लिश तो सीखा जा सकता है। टेंथ तक का इंग्लिश तो आप कर सकते हो, टेंथ तक में इंग्लिश आपने किया है, तो आपको हिंदी जानना जरूरी है। एक तरह से फोर्स में जब जाते हो आप तो हिंदी आपको जानना ही पड़ेगा। आप यदि इंग्लिश मीडियम से हो तो, तो भी आपको हिंदी जानना होगा। अब देखो, हिंदी माध्यम से यदि आप हो तो आपके लिए एक तरह से आसानी है कुछ चीज़ों को कि कुछ क्वेश्चंस, अ, जो होते हैं शायद आपको इंग्लिश में समझ में नहीं आ रहा है तो हिंदी में आप उसको समझो, और कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसके भाषा हिंदी में ऐसे कॉम्प्लेक्स होते हैं कि वो हिंदी में आपको समझ में नहीं आएगा तो आपको इंग्लिश में देख करके समझ में आएगा। लेकिन फॉर एग्जाम्पल जो एक तमिल जान रहा है, हिंदी वो नहीं जानता है, तमिल जान रहे हैं, कन्नड़ जान रहे हैं, मलयालम जान रहे हैं, या फिर जो नॉर्थ ईस्ट का कोई और लैंग्वेज जान रहे हैं, हिंदी वो प्रॉपर नहीं जान रहे हैं, तो क्वेश्चन पेपर में फॉर एग्जांपल देखो तो मान के चलो पेपर वन है, तो पेपर वन आपका एग्जाम का है, तो उसमें दोनों लैंग्वेज में रहता है, हिंदी और इंग्लिश में। लेकिन यदि आप हिंदी मीडियम के हो तो आपके पास तो विकल्प है, दोनों लैंग्वेज को समझ सकते हो। लेकिन जो, अ, हिंदी नहीं जानते हैं तो उनके लिए भी वो समस्या, तो समस्या अपने अपने इंड पे सबके पास है।
लेकिन आपको दोनों चीज़ों को जानना चाहिए, हिंदी को भी जानो, इंग्लिश को भी जानो, कोई और लैंग्वेज यदि जान सकते हो तो वो सही है। और कभी भी जिस भी लैंग्वेज से हो, जिस भी भाषा से हो, वो उसमें बेचारगी महसूस नहीं करना चाहिए। हमें हिंदी जानना चाहिए, ये ज़रूरी है, लेकिन सिर्फ हम हिंदी पे ही अटके रहें ये ज़रूरी नहीं है। यस, आपको बोलने के लिए बहुत सारे पॉलिटिशियंस, लीडर्स ये सारे बोलेंगे हिंदी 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 हिंदी, लेकिन वो अपने बेटे को ऑक्सफोर्ड भेज रहे हैं, हार्वर्ड भेज रहे हैं, तो क्यों? यदि हिंदी इतनी अच्छी प्यारी थी तो उन्हें सरकारी स्कूल में भेजना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हिंदी अच्छी नहीं है, यस, आप यदि हिंदी में ही एक्सपर्ट हो रहे हो तो उस चीज को करो, लेकिन किसी भी भाषा को आप प्रॉपर सीखते हो तो कहीं ना कहीं जो आपका एक रोजगार प्राप्त करना भी आपका लक्ष्य है। फॉर एग्जाम्पल, बिहार में पहले जो है हिंदी, जब डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह पहले मुख्यमंत्री बिहार के थे तो वहाँ इंग्लिश भाषा में पास होना अनिवार्य था जब आप मैट्रिकुलेशन पास कर रहे हो। लेकिन फिर कर्पूरी ठाकुर जी आए तो कर्पूरी ठाकुर ने कहा कि जो हमारे बहुत सारे लोग हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो अंग्रेजी भाषा जो विदेशी भाषा है उसके कारण उनको समस्या हो रही है, तो उन्होंने अंग्रेजी में, इंग्लिश में पास होने की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया। और परिणाम क्या हुआ, इंग्लिश की स्थिति बुरी होती गई। आज भी यूपी और बिहार के लोग बहुत सारे, मैं मेजोरिटी की कह रहा हूँ कि इंग्लिश के नाम से घबराते हैं। लेकिन मैं ये प्रश्न उठाता हूँ, क्या आप हिंदी सही से लिख पा रहे हो? यदि आप हिंदी सही से लिख पा रहे हो तो आप इंग्लिश भी सीख सकते हो। इंग्लिश को भी बुनियादी जितनी जरूरत है, देखो एक लिंक भाषा होनी चाहिए। यस, जो ये सोचते हैं कि हमें जीवन भर उत्तर प्रदेश में ही रहना है, हमें जीवन भर बिहार में ही रहना है, हमें झारखंड में ही रहना है, तो उनका जीवन काम चल सकता है। लेकिन आप सोचोगे कि हम तमिलनाडु जाएंगे, हम फॉरेन जाएंगे, अमेरिका जाएंगे, तो आप अमेरिका में नहीं ना हिंदी बोलने लगोगे। यस, हो सकता है आपके गांव के कोई मिल जाए, आपके मोहल्ले के कोई मिल जाए, आपके राज्य के कोई मिल जाए, आपके देश के कुछ लोग मिल जाएं जो उस चीज़ को समझते हैं, लेकिन एक लिंक भाषा होनी चाहिए। तो लिंक भाषा, अब हर कंट्री का आप लिंक भाषा नहीं समझ सकते हो, नहीं पढ़ सकते हो, लेकिन एक इंग्लिश जो है वो उस चीज़ को समझना चाहिए, ये जानना चाहिए। तो हिंदी के दिन जो है, हिंदी आप जानो, मैं ये अच्छा मानता हूँ। और आपको इनफैक्ट आप असिस्टेंट कमांडेंट का तैयारी कर रहे हो तो हिंदी आपको जानना ही पड़ेगा। यदि आप ट्रेनिंग में जाते हो तो जैसे मैं देखता था हमारे बैच में साउथ इंडिया के बहुत सारे रहते थे, नॉर्थ ईस्ट के रहते थे, तो उन्हें हिंदी में प्रॉब्लम होती थी, लेकिन ग्रेजुअली धीरे धीरे सीखती थे, सीखते थे वो लोग। तो इसमें जो है ये जो आपका टॉपिक जो देख रहे हो, एक साथ दो मोर्चों पर लड़ती हिंदी, तो हम नेक्स्ट स्लाइड में सही से देखेंगे और उसको हम डिस्कस थोड़ा सा करते हैं।
और फिर कुछ कोटेशन जो हैं वो दैनिक जागरण, आज का जो दैनिक जागरण यानी फोर्टीन ऑफ सितंबर का दैनिक जागरण है, इससे हमने लिया है, तो इसको हम डिस्कस करते हैं। तो एक साथ दो मोर्चों पे लड़ती हिंदी। अब इसमें से देखोगे कुछ में जो है ये है प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल, तो ये देखो लेखक जो है महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के कुलपति हैं, ठीक है। अब देखो फॉर एग्जाम्पल, अब इसमें से कहीं कहीं जो है कि वो थोड़ा एग्जैजरेट हो गए हैं कि हिंदी पर ही। अब जैसे फॉर एग्जांपल इस लाइन को देखो, देश में अंग्रेजी भाषा बोलने वालों की संख्या भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किसी भी भाषा से कम है। अब ये सेंटेंस जो है अपने आप में सही नहीं है पूरी तरह से, लेकिन क्या है ये भावनाओं से ओत-प्रोत होकर के उस चीज को लिखती हैं। फॉर एग्जाम्पल संस्कृत, संस्कृत में आज कितने लोग बोलने वाले हैं, तो इंग्लिश बोलने वालों की संख्या जो है वो अच्छा खासा अब है। हाँ, अब ये कहोगे कि हर वो जगह पे नहीं, लेकिन ये इसमें ये मैं समझता हूँ कि ये सेंटेंस में ये एग्जाजरेट हो गए हैं हिंदी की तरफ काफ़ी, ऑब्वियसली है कि ये उस विश्वविद्यालय के कुलपति हैं, तो ऑब्वियसली है, काफ़ी नॉलेजेबल है, टैलेंटेड है, वास्ट ऑफ एक्सपीरियंस उनके पास है लाइफ का और एज वेल एज इस भाषा का, लेकिन कहीं ना कहीं एग्जैजरेशन हो गए। लेकिन एक साथ दो मोर्चों पे लड़ती हिंदी। देखो किसी भी भाषा को, किसी भी चीज़ को हम पढ़ते हैं तो दो तरीके से, एक होता है ना जो नॉलेज प्राप्त करने के लिए हम पढ़ते हैं, किसी चीज़ को हम ज्ञान प्राप्त करने के लिए पढ़ें, और एक होता है कि हम रोजगार के पॉइंट ऑफ व्यू से यानी कि शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ें, और एक तरफ रोजगार के पॉइंट ऑफ व्यू से। फॉर एग्जाम्पल लो, हर के लाइफ में अपनी अपनी प्रायोरिटी होती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने इंजीनियरिंग करी, हमारे सारे फ्रेंड्स जो भी मेजोरिटी थे वो इंजीनियरिंग करने के बाद वो सब जॉब में चले गए, मुझे नहीं जाना था। फिर मैंने पीजी करना था तो मैंने एमबीए में एडमिशन लिया। फॉर एग्जांपल पहले आईआईएसएम धनबाद, जो कि आज आईआईटी धनबाद है, वहाँ मैंने एडमिशन लिया, फिर लेकिन वहाँ मैंने छोड़ दिया, और फिर मैं एसआरसीसी दिल्ली में एडमिशन दिल्ली यूनिवर्सिटी में लिया। तो मेरा ये लक्ष्य नहीं था कि मुझे जॉब में जाना, क्योंकि मैं कभी कैंपस प्लेसमेंट पे नहीं बैठता था। मेरा टारगेट था कि यस मुझे एजुकेशन प्राप्त करना है, मुझे पढ़ना है। फिर एग्जाम्पल फॉर एग्जांपल लो कि मैंने इंजीनियरिंग प्लस पीजी पहले ये एसआरसीसी से post graduate in global business operation, post graduation global business operations में करने के बाद फिर मैंने फिर से ग्रेजुएशन की, क्योंकि मुझे कुछ फिलॉसफी के कुछ चीज़ों को पढ़ना था, इकोनॉमिक्स की कुछ चीज़ों को पढ़ना था, फिर मैंने मास्टर। तो हर बार क्या है, मैंने रोजगार के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं किया, कुछ चीज़ों का मुझे इंटरेस्ट था कि मुझे ये पढ़ना है। तो यही चीज़ है कि आप दो चीज़ों के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से किसी चीज़ को पढ़ते हो, एक रोजगार के पॉइंट ऑफ व्यू से और एक पढ़ते हो ज्ञान के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक बात देखो, यदि आप किसी भी चीज़ को रोजगार के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हो तो आपका टारगेट फोकस्ड रहता है कि हमें इस चीज़ को के लिए पढ़ना है। लेकिन यदि आप ज्ञान के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हो तो हो सकता है कि एट इंस्टेंट आपको लाभ न मिले, लेकिन लाइफ में उस चीज़ का बहुत एडवांटेज मिलने वाला होता है। बहुत सारी चीज़ों को एक बार आप साल दो साल किसी चीज़ को ज्ञान के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ो तो no power on this earth can stop you which target you want, यानी कि जिस भी आप लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं, यदि आप ज्ञान प्राप्त करने के उद्देश्य से पढ़ते हो तो वो जरूर प्राप्त होगा। तो कह रहा है कि हिंदी एक साथ दो मोर्चों पर लड़ रही है, एक ओर शिक्षा का मोर्चा है तो दूसरी तरफ बाजार। शिक्षा का मोर्चा है कि ज्ञान प्राप्त करने का और दूसरा तरफ है बाजारवाद। भारत जैसे देश में जहाँ शिक्षा से निर्मित होने वाली अर्थव्यवस्था लगातार बढ़ रही है, वहीं बाजार की दृष्टि से भी भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनकर उभरी है। लेकिन बाजार जहाँ हिंदी और भारतीय भाषाओं में विस्तार पा रहा है, वहीं शिक्षा में भारतीय भाषाएँ सिकुड़ती जा रही है। देखो जो है भारत क्या है, एक मार्केट है। और कुछ फेस्टिवल के बारे में कि मान के चलो कि 2022 में कोई फेस्टिवल किस दिन पड़ेगा हमें नहीं पता हो सकता है, लेकिन चाइनीज बहुत सारी कंपनियों के को पता है, बहुत सारे जो जर्मनी की कंपनी है, बहुत सारे फ्रांस की जो कंपनी है, उन्हें पता है। क्यों? क्योंकि उन्हें ये मतलब नहीं है हिंदी का विकास हो या ना हो, उनको मतलब ये है कि हमें जो है वो प्राप्त करना है, बाजार को टैकल करना है। तो चाइनीज को ये पता है दिवाली कब आएगा क्योंकि उनकी लाइट बिकेगी, होली कब आएगा उनकी पिचकारी बिकेगी, दुर्गा पूजा कब आ रहा है, तो ये उनसे पता है। तो क्यों? वो बाजार के मामले में। और देखो शिक्षा भी एक तरह से हमारे यहाँ बाजार होता जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल यस, मैं आ, बहुत दिनों तक लंबे समय तक एक तरह से चीजों को फ्री पढ़ाता रहा। आज के डेट में मैं कुछ पैसे का डिमांड करता हूँ, क्योंकि क्या जीरो में वैक्यूम में नहीं चल सकता है, मुझे भी एक्सपेंडिचर के लिए जरूरत होती है, दूसरों को देने के लिए जरूरत होती है। तो कहीं ना कहीं एक चीज होती है कि बाजार के रूप में जब पूरी तरह से हावी हो जाता है, ठीक है। ये यह कमजोरी पहले केवल उच्च शिक्षा के संस्थानों में थी, जहाँ हिंदी और भारतीय भाषाओं को लगभग निषिद्ध घोषित कर दिया गया था। वहीं अब माध्यमिक और प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में भी हिंदी एवं अन्य भारतीय भाषाएँ उपेक्षणीय हो गई है। देखो अभी बहुत सारे लोग जो होते हैं जो हिंदी भाषा में पढ़ते हैं तो उनके गार्जियन थोड़ा डेमोरलाइज टाइप का फील करते हैं कि देखो तो शर्मा जी का लड़का एकदम क्या फर्राटेदार इंग्लिश बोलता है। गार्जियन को भी सोचता है कि इंग्लिश प्रॉपर तरीका से बोले। यस, आप इंग्लिश बोल रहे हो वो अच्छा है, लेकिन आपकी मातृभाषा का भी विकास होना चाहिए। देखो ये जो उपेक्षा है, उपेक्षा जो किया गया है वो बहुत पहले से ही, देखो मैकाले का मिनट्स ऑन एजुकेशन था, वहाँ से स्टार्ट होता है जो इंग्लिशिस्ट और ओरिएंटलिस्ट में डिवीजन होता है, तो बहुत सारे लोग जो होते हैं इंग्लिशिस्ट को। और आज भी देखो कि जो उच्च शिक्षण संस्थान है से लेकर के, तो उच्च शिक्षण संस्थान में तो पहले से ही ये यहाँ ये आर्टिकल में भी ये बता रहे हैं रजनीश कुमार जी। और उसके बाद देखोगे लोअर में भी बहुत सारे में देखोगे कुछ स्कूल में, अभी मैं गाँव के एरिया में भी देखता हूँ इंग्लिश मीडियम, इंग्लिश मीडियम जैसे ही बोलता है वहाँ के टीचर हो सकता है क्वालिफाइड उतने नहीं हो। हिंदी मीडियम के कुछ जो टीचर हैं, जैसे मैं हाई स्कूल में पढ़ा था तो वहाँ चूँकि रामधारी सिंह दिनकर उस स्कूल के पहले प्रिंसिपल रह चुके थे, तो वहाँ के हिंदी के टीचर थे और मैथ्स वगैरह के टीचर हाईली एजुकेटेड थे और बहुत अच्छा।
लेकिन अब देखो हिंदी माध्यम के हैं तो लोग बोलेंगे अरे हिंदी माध्यम का जाएँगे सरकारी स्कूल में, वो भी इंग्लिश माध्यम, और इंग्लिश माध्यम के बहुत सारे जो टीचर हैं उनके तुलना में कुछ भी नहीं है, लेकिन ये लगा कि यस वहाँ इंग्लिश माध्यम में पढ़ाया जा रहा। तो धीरे धीरे पहले हायर एजुकेशन में जो चीजें होती है उसके बाद जो अब धीरे धीरे लोअर लेवल में पेनिट्रेट होते हैं। तो आप यस जिस भी चीजों में पढ़ो लेकिन एक मातृभाषा को समझो। अभी बेस्ट एग्जाम्पल एक मैं बता रहा हूँ कि आ, मेरे कजिन है तो वो आईआईटी कानपुर से पीएचडी कर रहा है। तो ऑब्वियसली है कि मैंने फिर उसको मैंने देखा कि बहुत सारी चीजों को वो हिंदी में पढ़ रहा था और अभी वो स्टेट पीसीएस का मेंस लिख रहा था, बिहार स्टेट पीसीएस का। तो मैंने बोला कि तुम हिंदी वाला पढ़ रहे हो, तुम आईआईटी से पीएचडी कर रहे हो, ऑलरेडी फाइव इयर्स एनआईटी में पढ़ चुके हो, तो तुम्हारी लंबे समय से एटलीस्ट एट इयर्स से फाइव इयर्स तुम एनआईटी में रहे बीटेक प्लस एमटेक इंटीग्रेटेड करने में, फिर थ्री प्लस ईयर थ्री इयर्स से तुम आईआईटी कानपुर में पीएचडी में हो, तो तुम हिंदी क्यों पढ़ रहे हो? तो बोला कि नहीं देखो बहुत सारी चीजें हैं जो मैंने हिस्ट्री ज्योग्राफी ये सब टेंथ तक ही पढ़ा है, उसके बाद नहीं पढ़ा। तो टेंथ तक जो चीजें पढ़ी है मैंने वो हिंदी में मेरा बेटर कमांड है बनिस्बत इंग्लिश का। तो ये देखो ये एक एडवांटेज है ना कि वो इंग्लिश में करने के बावजूद भी हिंदी पर भी उसका उतना ही कंट्रोल है। मैं खुद अपना बता रहा हूँ कि हिंदी में जितना, इंग्लिश में मेरा जितना कमांड है उतना हिंदी में भी कमांड है। कुछ आर्टिकल्स वगैरह जैसे मैंने आपको बताया कि तो मैं अपना लिंक अपनी वेबसाइट का जो है ब्लॉग मैंने अच्छा खासा उसमें आर्टिकल्स लिखा है, कुछ मैंने हिंदी में भी आर्टिकल्स लिखे हैं और कुछ इंग्लिश में, मेजोरिटी इंग्लिश में है, कुछ दो चार हैं हिंदी में भी। आप उसको देखना तो सेम आप चीजों को पाओगे। तो कहीं भी आप यदि जान रहे हो लैंग्वेज को, इंग्लिश अच्छा जान रहे हो तो हिंदी भी आपको जाननी चाहिए। तो बाजारवाद के कारण कहीं ना कहीं जो एक तरह से चीजों को हुई है, डिमिनिश हुआ है हिंदी, तो वो आपका नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सामान्य जन के बदलते दृष्टिकोण के पीछे निश्चित रूप से शासकीय नीतियों और समाज के प्रभुत्वशाली वर्ग की भारतीय भाषाओं के प्रति उपेक्षा एवं अंग्रेजी के प्रति अतिशय मोह बड़ा कारण रहा है। यस, ये सही है। आजादी के तत्काल बाद जिस जज्बे के साथ इस देश ने राजभाषा के रूप में हिंदी को स्वीकार किया था और यह सपना देखा था कि हिंदी अगले 10 से 20 वर्षों में समस्त भारत की संपर्क भाषा, राजभाषा और उससे आगे बढ़कर राष्ट्रभाषा के रूप में विकसित होगी, वह सपना अब भी अधूरा है। सामान्यतः सिद्धांत है कि जो भाषा बाजार में चलती है वही अंतःराज्य और समाज की भाषा बनती है, लेकिन हिंदी और भारतीय भाषाओं के साथ इसका उल्टा हो रहा है। देश की आर्थिक गतिविधियों के संचालन में विशेषतः खुदरा व्यापार में हिंदी और भारतीय भाषाएं अपरिहार्य हैं, पर समाज के संचालन और राजकाज की भाषा के रूप में इसकी भूमिका अब भी सीमित है। देखो नॉर्मली क्या होता है कि जिस भी चीज का डिमांड होता है वो चीज मार्केट में अधिक होता है। फॉर एग्जाम्पल आप देखो किसी भी चीज को, नोकिया का मोबाइल पहले सबके पास हुआ करता था, तो वो नोकिया का मोबाइल ही उपलब्ध था, वो आप उसके काम चल रहा था, तो ठीक है आपकी आ, आप उसको खरीदते थे। आज मार्केट में बहुत सारी चीजें उपलब्ध हैं, तो आप उन चीजों को करते हो। फिर ये मोबाइल कंपनी मार्केट में सर्वे करते हैं कि किस चीज का डिमांड है, तो जिस चीज का डिमांड है वो आपका जो है आता है। लेकिन हिंदी के साथ कि मेजोरिटी जगह पे हिंदी यूज हो रहा है, लेकिन हिंदी का विकास नहीं हो पाया। ये हमने ऑलरेडी बताया कि ये इनके अनुसार ये जो है ये एग्जैजरेट हो गए हैं, इसमें ये अतिशयोक्ति कर दिए हैं। बावजूद इसके वह अब भी पूरे भारत के राजकाज की भाषा बनी हुई है, इंग्लिश के बारे में कह रहा है। इसी कारण यह एक वर्चस्वशाली भाषा है। अंग्रेजों की नीतियों के कारण भारतीय भाषाओं के बीच की समरसता और बहुभाषिकता की स्वीकृति के प्रति संदेह पैदा हुआ, जबकि भारत में भाषा संस्कृति के निर्माण, मनुष्य के बलिदान और स्वाभिमान तथा चरित्र के साधन रही है। भारत में भाषा को का लोकोत्तर चरित्र है, उसका परंपरागत इतिहास है, उसे ज्ञान के विस्तार और ज्ञान की निर्मित के लिए उपलब्ध साधन के रूप में देख सकते हैं। सभी भारतीय भाषाओं में ऐसी पूरकता है जिससे भारत नाम के सांस्कृतिक राष्ट्र की निर्मित होती है। हिमालय से लेकर कन्याकुमारी तक संपूर्ण राष्ट्र एकता के सूत्र में बनता है। इसकी विविधताओं को स्वीकार करके राष्ट्रीय एकता सिद्ध होती है। हालाँकि संसद की चर्चा का अधिकांश हिस्सा हिंदी एवं भारतीय भाषाओं में हुआ है, पर अभी भी कार्यपालिका में इनका प्रयोग सापेक्षिक रूप से कम है। न्यायपालिका में तो हिंदी एवं भारतीय भाषाएँ प्रदेश पा, आ, ये प्रवेश पाने के लिए संघर्ष कर रही हैं। उच्च शिक्षा का क्षेत्र भी इससे अछूता नहीं है। इस देश के भाषाई कुलीन श्रेष्ठ शिक्षकों एवं शोधवेताओं ने पूरे प्रयास से हिंदी एवं भारतीय भाषाओं को उच्च शिक्षा एवं शोध की भाषा बनने से रोका है। तर्क यह है कि हमारी भाषा में सामग्री नहीं है, इस नाते हम अंग्रेजी को में पढ़ने के लिए बाध्य हैं। अब देखो, किसी भी चीज को हम ये कहते हैं कि इस भाषा में पुस्तकें नहीं है, तो कहीं ना कहीं जो है कि आप पुस्तकें बनाओगे तभी तो होगी, वैक्यूम में नहीं आती है ना किसी भी चीज को। फॉर एग्जाम्पल देखो, बहुत पहले डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी, आप जान रहे हो कि कभी वो मानव संसाधन विकास मंत्री थे, अटल बिहारी वाजपेयी के मंत्रिमंडल में वो मानव संसाधन विकास मंत्री थे, और भारत के वो पहले ऐसे व्यक्ति हैं जहाँ तक मेरी जानकारी है कि जिन्होंने अपनी पीएचडी थीसिस जो है फिजिक्स में, आपको पता होना चाहिए कि डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी ये सिर्फ नहीं समझो कि बीजेपी के फाउंडर थे और ये वो टैलेंटेड आदमी थे, आ, मतलब हैं अभी वो, ठीक है, वो इन द सेंस कि आज भी वो है, तो बीजेपी का फाउंडिंग मेंबर वो रह चुके हैं। तो उन, वो पीएचडी की thesis Allahabad university, university of Allahabad से उन्होंने पीएचडी की थीसिस हिंदी में लिखी फिजिक्स में, और वहां वो प्रोफेसर भी रहे। उसके बाद वो फिर राजनीति में आए। तो कहीं ना कहीं आप उपलब्ध कराओगे, लेकिन एक चीज देखोगे कि हिंदी में कहीं ना कहीं आपको मिक्स करना पड़ेगा। एग्जैक्ट आप चेस्ट हिंदी जिसको कहते हैं कि ये शुद्ध संस्कृताइज्ड हिंदी में यदि आप किसी भी चीज को लिखोगे तो वो जो है वो प्रॉपर तरीका से ये आ, नहीं हो सकता है, प्रॉपर तरीका से वो उसमें से मुश्किल होती है, बहुत सारे लोग होते हैं, तो उसको मिक्स चीजों को आप करो। हम जानते हैं कि स्नातक में आने वाला हमारा विद्यार्थी अंग्रेजी भाषा को कितना समझ पाता है, भाषा सीखते सीखते ही उसकी जिंदगी चली जाती है। इस संदर्भ में स्वराज इन आइडियाज में केसी भट्टाचार्य लिखते हैं कि मैं इस स्थिति में आ गया हूं कि बांग्ला में कुछ भी नहीं सोचा जा सकता, जो सोचता हूं उसे बांग्ला में लिख नहीं सकता, इसलिए मेरे द्वारा लिखित स्वराज इन आइडियाज में भी मौलिकता नहीं आएगी। भट्टाचार्य की स्वीकारोक्ति का हमें ध्यान रखना चाहिए। हमें ऐसी शिक्षा पद्धति की स्थापना का प्रयत्न करना होगा जिसमें सृजनात्मक कल्पनाएं और नई संभावनाओं का चिंतन मनुष्य अपनी मातृभाषा में कर सके। इसके लिए हमें दुनिया में उपलब्ध ज्ञान विज्ञान के संसाधनों, तकनीकी उपकरणों के संसाधनों, संप्रेषण के माध्यमों का समन्वित प्रयोग करते हुए संपूर्ण शिक्षा व्यवस्था को परिवर्तित करने का यत्न करना है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति की स्वीकृति के एक वर्ष के अंदर ही इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों में भारतीय भाषाओं में अध्यापन प्रारंभ होना एक युगांतकारी घटना है, जो सही संदर्भों में मैकाले को खारिज करते हुए भारत के लोगों के लिए भारत की जुबान में शिक्षा हो, इसका पथ प्रदर्शित करती है। शिक्षा के भारतीयकरण का अभियान भी भाषा के माध्यम से ही होगा। इसका सृजनात्मक पक्ष देखने को आ, मिलने लगा है। हिंदी को लेकर जन स्वीकृति का जो स्वरूप बन रहा है उसे शिक्षा में उतारना होगा। इसके लिए नई शिक्षा नीति में चयन मूलक स्वतंत्रता और आवश्यकता मूलक चयन की दृष्टि से भारतीय भाषाओं को प्रस्तुत किया गया है। भारत की बहुभाषिकता को संवर्धित करते हुए हिंदी आने वाले 10 से 15 वर्षों में भारत सहित विश्व स्तर पर ज्ञान विज्ञान और तकनीकी की भाषा के रूप में विकसित हो सकती है। हम दुनिया के तमाम देशों पर एक नजर दौड़ाएं तो उच्च उच्च स्थान पर वही राष्ट्र है जिन्होंने शिक्षा, व्यापार और सरकारी कामकाज इन सब के बीच मातृभाषा को स्वीकारा और बढ़ावा दिया है। हिंदी सहित अन्य भारतीय भाषाओं को स्वीकार करना, उन्हें शिक्षा, व्यापार और सरकार की भाषा बनाना ही वास्तव में भारत को औपनिवेशिक दासता से मुक्ति दिलाना है और सही अर्थों में हिंदी स्वराज को स्वीकार साकार करना है। समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व का जो स्वप्न भारत के संविधान निर्माताओं ने देखा था वह इसी तरह पूर्ण होगा। देखो, तो इसमें एक तरह से है कि हिंदी जो समस्या से जूझ रही है, लेकिन उस समस्या का समाधान भी भाषा से ही निकलेगा। अब देखो, हम ये किसी को फोर्स नहीं कर सकते हैं कि आप हिंदी पढ़ो, सबके पास विकल्प है, सबके पास अपॉर्चुनिटी है। यस, जो अभी नई एजुकेशन पॉलिसी भी आई है उसमें ये कोशिश किया जा रहा है कि एटलीस्ट जो एक स्टूडेंट है वो इंग्लिश सीखे, हिंदी एक सीखे, एक अपना और भाषा सीखे। तो यदि आप जितनी भाषा जानते हो उतना अच्छा है। फॉर एग्जाम्पल आप यूपी से हो और यदि आप तमिल सीख रहे हो तो क्या ये बुरा है? नहीं है, अच्छा है। यदि आप कन्नड़ सीख रहे हो अच्छा है, मलयालम सीख रहे हो अच्छा है, उर्दू सीख रहे हो अच्छा है, बंगाली सीख रहे हो अच्छा है। जितनी भाषाओं को सीखते हो वो सही। लेकिन प्रॉब्लम आप लोग के साथ या मेजोरिटी के साथ क्या होता है कि हिंदी माध्यम से हो न तो हिंदी सही से लिख पाते हो न इंग्लिश सही से लिख पाते हो। मैं जब इलाहाबाद में जब ऑफलाइन क्लासेस चलाता था तो मैं हिंदी के बहुत सारे लोगों को देखा जो इनफैक्ट हिंदी साहित्य पढ़े हुए हैं, बहुत सारे लोग उसमें आप वो लोग हिंदी सही से नहीं लिख पाते हैं। तो जब आप हिंदी को भी सही से नहीं लिखोगे तो मार्क्स कैसे मिलेगा? आप हिंदी को पढ़ते हो तो अच्छे तरीके से पढ़ो, एडिटोरियल पढ़ो, संपादकीय पढ़ो। आज का जो फॉर एग्जांपल कोई भी हिंदी का न्यूज़पेपर अच्छी तरह से पढ़ो। फॉर एग्जांपल मैंने ये दैनिक जागरण से लिया है तो दैनिक जागरण को ही पढ़ो, तो मैं समझता हूँ बहुत सारे आर्टिकल्स इसमें थे। अब ये जो है कुछ कोटेशन है कि हिंदी भाषा के लिए मेरा प्रेम सब हिंदी प्रेमी जानते हैं, मेरा यही मानना है कि राष्ट्रभाषा के बिना राष्ट्र गूंगा होता है, ये महात्मा गांधी जी कहते हैं। फिर रामवृक्ष बेनीपुरी जी कहते हैं, भाषा का निर्माण किसी सचिवालय में नहीं होता है, भाषा गढ़ी जाती है जनता के जीवा पे। ये देखो बाल गंगाधर तिलक जी कहते हैं, मैं उन लोगों में से हूं जिनका विचार है, विचार है और जो मानते हैं कि हिंदी ही राष्ट्रभाषा हो सकती है। अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद देश के पहले राष्ट्रपति और संविधान सभा के अध्यक्ष कहते हैं कि हिंदी सदैव ऐसी भाषा रही है जिसने मात्र विदेशी होने के कारण किसी शब्द का बहिष्कार नहीं किया। यानी जैसे देखो फॉर एग्जांपल इंजीनियर, डॉक्टर, ये इंग्लिश भाषा का शब्द है, लेकिन हमने उसी तरह से उसको स्वीकार किया है। ठीक है, प्रोफेसर, ठीक है, डॉक्टर, इंजीनियर, ये सब जो बहुत सारे हैं शब्द हमने उसको स्वीकार किया है। और यही इनफैक्ट चाहिए जो सिर्फ आप चेस्ट हिंदी आप यूज नहीं कर सकते हो। आप व्याख्याता, अभियंता, इंजीनियर यदि अब सब लोग समझ रहे हैं तो उसको एक्सप्लोर, और जिस दिन ये हो जाएगा कि हम मिक्स करके हम यूज करने लगे तो उस दिन जो है भाषा का विकास अच्छा हो सकता है। अब ये राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन जी कहते हैं, संस्कृत के अपरिमित कोश की सहायता से हिंदी शब्दों से संबंधित सब कठिनाइयां सरलता से हल हो सकेंगी। तो ये मैं नहीं समझता हूं कि बहुत अच्छा है। चलो एनीवे, हम हिंदी वालों के हृदय में किसी भी भाषा या संप्रदाय के लोगों के प्रति ईर्ष्या, द्वेष या घृणा का भाव नहीं है, श्री पूजन सहाय जी कहते हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र हिंदी भाषा के एक तरह से ये आ, इन हिंदी भाषा के विकास में इनका अहम योगदान है और इनफैक्ट इनके युग को एक तरह से भारतेंदु युग कहा जाता है। तो ये कहते हैं निज भाषा उन्नति है, सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत नहीं को सूल। तो यानी कि एक तरह से ना कि आप किसी भी भाषा को जाने, लेकिन अपनी मातृभाषा जो है, इनफैक्ट अभी जो हमारे उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू जी हैं, वो भाषा को लेकर के काफी वोकल हैं कि कहते हैं कि जो मदर टंग है वो उसको प्रॉपर तरीका से आप अपनाएँ। फिर ये अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी कहते हैं, कैसे निज सोए भाग को आ, कोई सकता है जगह, जो निज भाषा अनुराग का अंकुर नहीं उर में उगा। ठीक है, तो आप अपनी भाषा को जो है वो डेवलप कीजिए। हिंदी यदि आप जानते हैं तो हिंदी प्रॉपर तरीका से जानिए, लेकिन इंग्लिश भी आपको जानना चाहिए। मैं यही कहूँगा, आज हिंदी भाषा है तो मैं ये नहीं कहूँगा कि आप इंग्लिश को गोली मारिए, इंग्लिश को कोई मतलब ही नहीं है। आप हिंदी भी जानिए, यस हिंदी पे आपका कमांड अच्छा है तो पेपर वन में आपका कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इंग्लिश भी जानिए, इतना जानिए कि ताकि आप एक ऑफिसर बनने जा रहे हैं तो कहीं भी प्रॉब्लम फेस ना करें। इनफैक्ट आप ऑफिसर नहीं बनते, कुछ भी बनते हैं आप, कुछ तो जीवन में आप करेंगे। मान लीजिए आप हिंदी के ही टीचर बन गए, तब भी आपको इंग्लिश यदि आता है तो दिक्कत नहीं है, लेकिन अपने लैंग्वेज पे कमांड रखिए। कुछ भी क्वेश्चंस डाउट है जो भी है, या कुछ जो हमने बताया उस पर आपत्ति है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, okay, thank you once again. सभी को हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ और प्रॉपर तरीका से हिंदी लिखना सीखिए। मैं अपने ब्लॉग का जो वेबसाइट का एड्रेस है वो ये आपको दे दूंगा इसमें, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको देखना। कुछ आर्टिकल मैंने हिंदी में भी लिखी है, तो इक्वली मुझे लगता है कि मैं दोनों भाषा को जानता हूँ, जितना ज़रूरत है मैं दोनों भाषा में लिख सकता हूँ और एवरेज सही लिख सकता हूँ। तो आप इस बात से कभी नहीं घबराएं, सिंपली सिंपल तरीके से लिखना शुरू करें। Okay, thank you.